तो यहाँ है हमारा गेट। अगर कोई भी आते हैं तो इनको पहले गेट पे अपना रजिस्टर्ड करना पड़ता है। तो हम लोगों ने वो टास्क जो हमारा प्राइमरी टास्क था उसको हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया। ये देखिए काफ़ी सुंदर तालाब का मैनेजमेंट यहाँ पर किया हुआ है, काफ़ी अच्छा।
देख सकते हैं जैसे कि मैंने बताया कि ये तालाब जो है उस ज़माने में, मतलब जिस समय यहाँ के राजा हुआ करते थे बेनी महाराज नाम से, जिनके नाम पर ये जगह है benisagar, उस ज़माने की ये तालाब है और काफ़ी बड़ी तालाब है जो लगभग देख रहे हैं आपकी मतलब 10 एकड़ क्षेत्र में पूरी तालाब है।
कैमरा वाला देखते
और ये जो रास्ता गया है ये रास्ता उत्खनन क्षेत्र के तरफ गया है, जहाँ पे कुछ बहुत बरसों पहले आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो संस्था है उसके द्वारा उत्खनन के दौरान पाया गया कि ये सेब सभ्यता जो बहुत प्राचीन सभ्यता एक हुआ करती थी, जिसके अंतर्गत मतलब सारे नगरों का निर्माण उस समय किया जाता था एकदम प्रॉपर वे से, नाली, बाथरूम और भी स्नानागार सब उसमें होते थे। जैसे कि आपका मोहनजोदड़ो, हड़प्पा सभ्यता जो आपका पाकिस्तान और पंजाब, राजस्थान के कुछ क्षेत्र में जो पाए गए हैं, उस तरह से मतलब उसके क्या कहे
हड़प्पा धरो
समकक्ष की सभ्यता है जो सेब
सही हाथ এটা धरो तोड़े धरो सही हाथ।
सभ्यता जो हुआ करती थी। तो चलिए हम लोग चलते हैं उत्खनन क्षेत्र की तरफ, जहाँ पे देखें
तो गाइज़ अभी हम लोग पहुंच चुके हैं उत्खनित क्षेत्र पर, जहां पर उत्खनन का काम हुआ है। और ये मेरे पीछे में है, यहाँ पर ऑफिस जैसा ही ये लग रहा है, ये ऑफिस ही है और यहाँ शायद रहने का भी व्यवस्था है। तो यहाँ देखिए साइन बोर्ड लगा हुआ है उत्खनित क्षेत्र। तो अभी हम लोग बढ़ चलेंगे इस पतले से गली में, और इस गली में जा कर के हम लोग को एक्चुअल उत्खनन क्षेत्र का मुआयना करेंगे कि क्या है।
पेड़ कितना
गजब के लग रहे हैं, कितने गजब है। यहाँ पर एकदम पतला गली जैसा रास्ता है और बहुत ही सुंदर यहाँ पर लग रहा है, और हल्की हल्की हवाएं चल रही हैं। ऐसा लग रहा है कि हम यहीं पर बैठ करके देखते रहें।
तुम्हार फ्रंट रोड फोटो नहीं ना।
ये एक चबूतरा है।
जब कुछ बरसों पहले मतलब आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा जब उत्खनन किया गया था तो इस जगह को उत्खनन के दौरान प्राप्त हुआ था।
और
आप देख सकते हैं ये एकदम मतलब ये लग रहा है कि किसी भवन का ऊपरी हिस्सा है।
यहाँ मुझे लग रहा है कि ये जैसे हम लोग का सरायकेला में भी शिव मंदिर है, माजना घाट मंदिर, उसी का जैसा ये स्ट्रक्चर लग रहा है।
हाँ हाँ,
और वो जो जगह आप देख रहे हैं ये वाला बीच में जो खाली है, वहाँ पर कुछ मूर्ति या कुछ का उस तरह का स्ट्रक्चर मुझे जैसे आभास हो रहा है। और यहाँ पर काफ़ी बड़ा स्पेस भी है। और ये जो एरिया है ये पूरा चारों तरफ तालाब से देखिए घिरा हुआ है और यहाँ पेड़ भी अच्छे से लगे हुए हैं। तो ये जो रास्ता आप देख रहे हैं ये है मूर्ति गृह जाने का रास्ता और पीने के पानी का रास्ता। इस तरह से यहाँ पर इंस्ट्रक्शन लगे हुए हैं। इसके लेफ़्ट साइड में यहाँ देख रहे हैं ये मूर्ति गृह है, जो कि उत्खनन के दौरान यहाँ पर बहुत सारी मूर्तियाँ मिली थी और उधर भी कुछ मूर्ति वगैरह हैं। तो अभी पहले हम लोग उधर चलते हैं और वहाँ हम लोग अभी देखेंगे कि वहाँ क्या क्या हैं। ये है एंट्रेंस, यहाँ आप देख सकते हैं ये चारों तरफ। सबसे पहले तो हम लोग देखेंगे कि ये चारों तरफ एक दीवार टाइप का बना हुआ होगा उस ज़माने का, जिससे ये घिरा हुआ है। और यहाँ पर सीढ़ियाँ बनी हुई हैं, तो ये अंदर जाने का ये रास्ता होगा। यहाँ से अभी हम लोग प्रवेश करेंगे और यहाँ पर कुछ शिवलिंग वगैरह भी दिख रहे हैं। वहाँ बहुत जगह जगह शिवलिंग दिख रहे हैं। तो अभी हम लोग इसके अंदर जाएंगे और इसको हम लोग देखेंगे। और हमारे चाचा जो हैं ये इंजीनियर हैं, खासकर सिविल इंजीनियर, तो ये डिकोड करेंगे कि कहाँ क्या है क्या नहीं है, क्या स्ट्रक्चर है। तो
ये देखने से ही पता चल रहा है, मेरे लिए तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, मेरे लिए तो काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रही है, क्योंकि मैंने अपने इंजीनियरिंग स्टडीज़ में आज तक सारे पुराने पत्थरों ईंटों के बारे में पढ़ाई की थी।
घूम घूम के, घूम घूम के
इस ईंटों को देख के लग रहा है कि ये लेटराइट मिट्टी, जो कि आपका मुरम मिट्टी जिसे हम कहते हैं, वो लेटराइट मिट्टी से ये बनी हुई ईंटें हैं।
ये देख,
ये लेटराइट मिट्टी है,
और इसमें देखिए किस तरह के प्लास्टर बीच बीच में है।
ये प्लास्टर नहीं है। एक्चुअली में जोड़ाई के लिए उस टाइम
और ये ईंटों का जो साइज चुनसुर्खी
चूना का चून सुर्खी जिसको हम लोग लोकल लैंग्वेज में बोलते हैं, उससे ये जुड़ाई की गई है।
और ईंट जो है ये देखिए कोई फिक्स इधर का ईंट में कोई फिक्स शेप नहीं है, लेकिन उसको इसका जो समतल आप देख रहे हैं ये काफ़ी समतल किया हुआ है।
और नहीं है ये, मतलब ऊपर से देखने से मेरे ख्याल से मुझे जैसे महसूस हो रही है कि एक धार्मिक स्थल है और इसके अंदर में ये मंदिर है और बाहर तरफ जो नाली टाइप का गया है ये जल निकासी के लिए बनी है।
यहाँ पर भी देखिए ये मंदिर है, ये मंदिर जाने का कोई रास्ता या कुछ इस तरह का यहाँ पर है। यहाँ छोटी सी सीढ़ियाँ हैं, यहाँ फिर सीढ़ियाँ हैं और अंदर में शिवलिंग है। शिवलिंग का पानी जाने का इधर से रास्ता है और ये एक पतली नाली बनी हुई है जो कि उस तरफ तालाब के तरफ जा रही है। यहाँ और एक शिवलिंग है।
ये मतलब यहाँ पे बहुत सारे शिवलिंग है। और ये जो दिख रहा है ये मेरे ख्याल से उस ज़माने में कमरों का निर्माण किया जा रहा था, छोटे छोटे कमरों का, साधु संत या बाबा पुजारी सोने के लिए जो उपयोग करने के लिए। और ये बाउंड्री जो ये सुरक्षा के मद्देनज़र देख रहे हैं, काफ़ी मोटी दीवार है। इसकी चौड़ाई नहीं होने से भी लगभग लगभग 30 इंच होगी, 30 इंच होगी। ये सारे शिवलिंग, बहुत सारे शिवलिंग है लगभग।
ये जगह जो जंगलों से घिरा हुआ है, ये काफ़ी रोमांचित कर देने वाला ये जगह है।
और ये जो है इधर देखिए, आइए इधर आइए, ये हमको लग रहा है कि ये भी शिवलिंग यहाँ पे मिली हुई थी।
और
मतलब ये एक तरह से उस जमाने में सिर्फ और सिर्फ महादेव।
यहाँ पर भी देखिए शिवलिंग का जो वो स्ट्रक्चर है वो वही है, लेकिन इसमें से लिंग गायब है।
और इधर देखिए, इधर कोई दूसरे भगवान जी का मूर्ति है, ये भी उस जमाने के पत्थर का मूर्ति है। देख सकते हैं यहाँ पे बजरंग बली की मूर्ति है एक। और ये।
यहाँ पर सांड या भेड़ जैसा कुछ दिख रहा है और एक जनेऊ पहने हुए कोई देवता का मूर्ति है जो कि हाथ में कलश लिए हुए हैं।